हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 29 February 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चन हैं, आपके एग्जामिनेशन में काम आएंगे और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे आज हमने क्वेश्चन आंसर बनाए हैं और डिटेल नोट्स भी तैयार किए हैं। ओके, जैसे जीडीपी है, इसके अलावा जो शेयर बाजार है वो ढह गया उस पर बात करेंगे, दिल्ली के जो नए पुलिस कमिश्नर उस पर बात करेंगे और कई सारे मुद्दे हैं जो क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, उससे पहले आप लाइक बटन जरूर दबाना। ओके, क्वेश्चन होगा, वित्त वर्ष 2019-20 की तीसरी तिमाही कौन सी होती? अक्टूबर से दिसंबर। उस दौरान जीडीपी विकास दर कितनी रही, ग्रोथ रेट? आंसर है 4.7%। ओके, आई किसने जारी किया है ये आंकड़ा? तो एनएसओ ने, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने 28 February को जारी किया है, यानी कल ही। और आपको बता दूं कि ये तीसरी तिमाही में त्यौहार भी हुए, खरीफ फसलों की कटाई हुई और ग्रामीण खर्च थोड़ा सा बढ़ा, मामूली सा, लेकिन इसके बावजूद जो है आर्थिक वृद्धि जो है वो सुस्त देखी जा रही है। और अगर पिछले साल की तुलना करें इसी तिमाही में 2018-19 में तीसरी तिमाही में और 2019-20 में तीसरी तिमाही की तुलना करें तो 2018-19 में यानी पिछले साल 5.6% था जीडीपी और पिछले सात साल की तुलना करें तीसरी तिमाही का तो ये पिछले सात साल में न्यूनतम स्तर है। ओके, तो और आपको बता दूं एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि एनएसओ ने जो है वो पहली और दूसरी तिमाही का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है उसके आंकड़े में संशोधन किया है। तो एनएसओ के आंकड़े के अनुसार 2019-20 की पहली तिमाही के लिए जीडीपी ग्रोथ रेट को संशोधित करके 5.6% कर दिया गया है। ओके, और दूसरी तिमाही के लिए 5.1% कर दिया गया है। ठीक है, और इससे पहले जो सरकार ने जो आंकड़े जारी किए हुए थे वो पहली तिमाही में 5% था जीडीपी ग्रोथ रेट। ओके, और दूसरी तिमाही में ये जो ग्रोथ रेट था वो 4.5% था। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे, क्योंकि क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जो एनएसओ ने जो संशोधित आंकड़े जारी किए हैं उसके अनुसार पहली तिमाही या दूसरी तिमाही में कितना ग्रोथ रेट रहा है। ठीक है, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखना। ठीक है, आ, तो अगर नए संशोधित आंकड़े के अनुसार देखें तो हमारी जो जीडीपी है वो उसकी रफ्तार कम हुई है, फोर पॉइंट सेवन परसेंट हो गई है। ओके, फाइव परसेंट से। लेकिन अगर पुराने आंकड़े के अनुसार देखें जो सेकेंड क्वार्टर में था फोर पॉइंट फाइव परसेंट, तो उसकी तुलना में थोड़ा सा सुधार देखने को मिल रहा है। ओके, आ, एक और बात बता दूं कि सरकार ने चालू वित्त वर्ष के लिए यानी 2019-20 के लिए जो ग्रोथ रेट है वो फाइव परसेंट का अनुमान रखा है। हालांकि ये भी पिछले 11 साल का न्यूनतम स्तर है। तो क्यों ये सब जो हमारा अर्थव्यवस्था है वो डाउन क्यों हो रही है? क्योंकि नोटबंदी के बाद से जो आर्थिक स्थिति चरमराई देश की वो संभल नहीं पाई है। कोशिश जरूर कर रही है सरकार, उसने बहुत सारे ऐसे फैसले लिए हैं कि सुधर जाए, कुछ माहौल बने, और जिसकी वजह से अभी हम टिके हुए हैं, फोर पॉइंट सेवन परसेंट पर रुके हुए हैं। ओके, और दूसरा एक और वजह है, वैश्विक वजह है, जैसे कि कोरोना वायरस। कोरोना वायरस का इफेक्ट आगे आने वाले वक्त में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकता है, ठीक है। और सरकार भी इस चीज़ को देख रही है, दुनिया भर में जो इस पर काफ़ी चिंता हो रही है। ओके, तो मुझे लगता है आपको कुछ समझ में आ गया होगा काफ़ी बातें, चूँकि इंपॉर्टेंट बात थी इसलिए थोड़ा डिटेल में बताया। मुझे लगता है कि आपको पूरा जानने की ज़रूरत है, क्योंकि क्वेश्चन जो होता है ना, केवल जो मैंने बताया सिर्फ यही नहीं आएगा, क्वेश्चन बदल के आते हैं, आपको पता है अगर आपने एग्जामिनेशन दिए हैं तो। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीएसई सेंसेक्स के इतिहास में दूसरी सबसे बड़ी गिरावट कब हुई? ये गिरावट हुई है चौदह सौ अड़तालीस दशमलव तीन सात की, इतने अंक गिर गया। इसका आंसर है 28 February. ओके, और देखिए माना जाता है कि कोरोना वायरस के जो भीषण प्रकोप है पूरी दुनिया में, खासतौर पे चीन, उसके बाद अलग-अलग देशों में फैल चुका है इसका इफेक्ट, तो उसकी वजह से 28 February को सेंसेक्स जो है वो इतना अंक लुढ़क गया, गिर गया, ओके, कम हो गया। और इससे निवेशकों को लगभग 5 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। उनका जो मार्केट वैल्यू था शेयरों का वो 5 लाख करोड़ रुपए गिर गया, नीचे आ गया। ओके, और ये सेंसेक्स के इतिहास की दूसरी सबसे बड़ी गिरावट है। ओके, और इसी दौरान अमेरिकी जो शेयर बाजार है, जो ये हम 28 February की बात कर रहे हैं, तो वो बहुत तेज़ी से धड़ाम हुआ है, मतलब गिरा है। और आपको बता दूं कि वायरस का प्रकोप जो है सभी 6 महादेश में फैल चुका है, जो महादेश है उसमें। ओके, और मेरे बगल में आप आंकड़ा देख रहे होंगे, सेंसेक्स की सबसे बड़ी गिरावट जो हुई थी वो 24 अगस्त 2015 को हुई थी, जब ये 1624 अंक लुढ़क गया था। और दूसरी गिरावट अभी हुई है, ठीक है। और आपको बता दूं कि लगातार 6 दिनों से जो शेयर बाजार है वो नीचे जा रहा है। छः दिनों में बताया जा रहा है ऐसा न्यूज़पेपर के द्वारा, द हिंदू इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा, कि निवेशकों के 10 लाख करोड़ रुपए की चपट लगी है, मतलब उनका जो वैल्यू था वो कम हो गया है। ओके, और जैसा मैंने बताया कि अमेरिका का शेयर बाजार भी गिरावट हुआ है, तो दुनिया भर के शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिल रहा है। आप हमारे बगल में जो डेटा है वो भी देख रहे होंगे। आ, ये डेटा हमने दैनिक भास्कर से लिया है। ओके, तो अमेरिकी शेयर बाजार डाउ जोन्स में 135 साल की सबसे बड़ी गिरावट हुई, 135 साल की। वहाँ पर 1190 अंक जो है वो शेयर बाजार वो लुढ़क गया, गिर गया। ओके, और आपको बता दूं कि अमेरिका और चीन का जो ट्रेड वार था उसमें नरमी आई थी और इसके कारण निवेशकों को उम्मीद थी कि वैश्विक अर्थव्यवस्था जो है वो जल्द ही पटरी पर लौट आएगी। लेकिन कोरोना वायरस के संक्रमण की वजह से उसके कारण चीन में फैक्ट्रियां को बंद कर दिया गया है और दुनिया भर में चीन से ही सामान की आपूर्ति होती है, कच्चे माल की भी आपूर्ति होती है, तो वो बाधित हुई है। इसकी वजह से दुनिया के कई देशों में उत्पादन जो है वो गिर गया है। तो कोरोना कोरोना का बहुत बड़ा इफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है। तो जैसे बहुत सारे एग्जामिनेशन में, आ, कुछ एग्जामिनेशन में तो शॉर्ट में क्वेश्चन आते हैं, लेकिन बहुत सारे एग्जामिनेशन में जैसे पीसीएस में या यूपीएससी में, आ, उन सब में लिखना होता है इसके बारे में। तो आप कोरोना के बारे में जो वायरस है उसका बहुत सारे इफेक्ट भी लिख सकते हो आप, जैसे अभी मैंने बताया। तो आ, मुझे लगता है आप सब लोग जानते होंगे बीएसई सेंसेक्स क्या है, ओके। और जो लोग नहीं जानते हैं उनके बारे में बता दूं कि ये क्या है। देखिए, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको शॉर्ट में कहते हैं बीएसई, ओके, तो उसका इंडेक्स है सेंसेक्स, ओके। और ये तो 30 कंपनियों का ये सेंसेक्स है, इंडेक्स है, जिसके घटने और बढ़ने से ये पता चलता है कि देश की जो बड़ी कंपनियां हैं वो प्रॉफिट में जा रही है या लॉस हो रहा है मार्केट शेयर का, ओके। और सेंसेक्स की जो शुरुआत हुई थी बीएसई सेंसेक्स की, वो 1 जनवरी उन्नीस सौ छियासी को हुई थी, 1986 को हुई थी। तो इसी तरह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है जैसे एनएसई, तो उसका जो है इंडेक्स, उसका नाम है निफ्टी, जो 50 बड़ी कंपनियों का इंडेक्स दिखाता है। मुझे लगता है आप लोग इस मुद्दे को समझ होंगे। देखिए, कुछ मुद्दे होते हैं जिन पर थोड़ा डिटेल बताने की ज़रूरत होती है और आप लोगों की डिमांड रहती है, इसलिए मैंने थोड़ा विस्तार में बताया। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, मैं समझ रहा हूँ। अगला क्वेश्चन लेते हैं, तीसरा, दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर कौन है? आंसर हो इसका S N Srivastava. Okay, important personality होते हैं दिल्ली में जो भी पुलिस कमिश्नर होते हैं, इसलिए ध्यान रखना जरूरी है। और वो किसका स्थान ले रहे हैं? तो अमूल्य पटनायक का, जो अभी तक पुलिस कमिश्नर थे, वो 29 February को रिटायर हो रहे हैं। ठीक है, तो नए जो पुलिस कमिश्नर हैं एस एन श्रीवास्तव, वो 1985 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। और इस वक्त इससे पहले दिल्ली में हिंसा के दौरान उनकी तैनाती विशेष पुलिस आयुक्त लॉ एंड ऑर्डर के तौर पर की गई थी और उससे पहले वो जम्मू कश्मीर में सीआरपीएफ में वो तैनात थे। और उनके बारे में बता दूं आपको कि दिल्ली में जो आईपीएल मैच में फिक्सिंग का खुलासा हुआ था, तो एस एन श्रीवास्तव के स्पेशल सेल के हेड रहते हुए इसका खुलासा किया गया था। अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले आपको बता दूं कि 2019 का जो Current Affairs है वो Amazon पे अवेलेबल है बुक, आप देख सकते हो, ले सकते हो, हजारों लोगों ने लिया है और नया एडिशन भी आ चुका है।
Amazon से ले सकते हो आप। ओके, और उसका PDF भी अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, तो आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन। और 2020 का जनवरी और February का अब तक का भी Current Affairs अवेलेबल है PDF के रूप में, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना आप। अगला क्वेश्चन लेते हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है 28 February. ओके, क्यों मनाया जाता है? तो ये दिवस जो है रमन इफेक्ट यानी रमन प्रभाव की खोज के कारण मनाया जाता है। और ये खोज किसने की थी? तो वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमन ने 28 February 1928 को की थी। तो इसी खोज के कारण सीवी रमन को साल 1930 में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। इंपॉर्टेंट बात है। और किसी भी भारतीय या कहें एशियन व्यक्ति द्वारा जीता गया ये पहला नोबेल प्राइज था। रमन प्रभाव क्या है, रमन इफेक्ट क्या है? मुझे लगता है अगर साइंस के विद्यार्थी होंगे तो आपको पता होगा, जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि जब प्रकाश की किरणें यानी लाइट की जो किरण है वो किसी जगह से गुजरती है तो उनमें से ज़्यादातर की जो वेवलेंथ है एक समान ही रहती है, लेकिन कहीं-कहीं पर इसमें बदलाव नज़र आता है। और ये जो बदलाव है वो उसके अंदर जो मौजूद अणु है उसकी संरचना के बारे में बताता है। और ये जो किरणें हैं उसकी वेवलेंथ में जो बदलाव है वो उनकी ऊर्जा में परिवर्तन के कारण होता है। ऊर्जा में बढ़ोतरी के कारण तरंगों की लंबाई कम हो जाती है और ऊर्जा में कमी के कारण तरंग की लंबाई बढ़ जाती है। और आपको बता दूं, अगर समझ में नहीं आया हो तो आपको बता दूं कि सीवी रमन की जो रिसर्च है वो विज्ञान की कसौटी पर अभी भी खरा माना जाता है। भारत का जो पहला अंतरिक्ष मिशन था चंद्रयान, तो उसने जब चांद पर पानी होने की घोषणा की तो इसके पीछे भी रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी का ही कमाल था। ओके, और इसके अलावा फॉरेंसिक साइंस में भी रमन इफेक्ट का इस्तेमाल होता है। उनके रिसर्च के जरिए ही ये जानना आसान हो गया था कि कौन सी घटना कब हुई है। इसके चलते बैक्टीरिया, रासायनिक प्रदूषण और विस्फोटकों जैसी चीज़ों का आसानी से पता चल जाता है। और समुद्र का जो जल है वो रंग नीला क्यों दिखता है, ये भी इसी इफेक्ट से पता चला था, इसके बारे में हुआ था। ओके, और सीवी रमन ने कब इसकी खोज की थी? तो Indian Association for the Cultivation of Science Kolkata की जो लेबोरेटरी थी उसी में काम कर रहे थे, उसी दौरान उन्होंने ये खोज की थी। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं फटाफट। मारिया शारापोवा ने 26 February 2020 को संन्यास लेने की घोषणा की, तो इनमें से क्या है? सबको पता होगा मुझे लगता है, टेनिस खिलाड़ी। ओके, 5 बार ग्रैंड स्लैम जीत चुकी हैं वो, और 22 अगस्त 2005 को वो नंबर 1 खिलाड़ी भी रह चुकी हैं। अब तो रैंक काफ़ी नीचे गिर गई थी उनकी। ओके, मारिया शारापोवा इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी ही हैं और इसलिए क्वेश्चन हो सकता है इसके बारे में एग्जामिनेशन में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने कितने करोड़ रुपए की कुल लागत वाले राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन की स्थापना को मंजूरी दी है? इसका आंसर है 1480 करोड़ रुपए। ओके, चार साल की अवधि के लिए इसको मिशन को चलाया जाएगा 2020-21 से 2023-24 तक। ओके, तो उसकी अनुमानित लागत ये है। उद्देश्य क्या है इसका? तो भारत को तकनीकी वस्त्र यानी तकनीकी कपड़ों के क्षेत्र में एक वैश्विक लीडर के रूप में स्थापित करना। जो तकनीकी वस्त्र हैं उनका उपयोग जो है वो एग्रीकल्चर, वैज्ञानिक रिसर्च, मेडिकल साइंस, सैन्य क्षेत्र, उद्योग, खेलकूद, इन सब में बहुत बड़े पैमाने पे होता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उत्तर प्रदेश सरकार ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उर्दू अरबी फारसी विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? इसका आंसर होगा ए, यानी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय। ओके, लैंग्वेज यूनिवर्सिटी उसका नाम अब ये होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, केंद्र सरकार ने R A I S E twenty twenty यानी responsible A I for social empowerment 2020 नामक शिखर सम्मेलन कब आयोजित करने की घोषणा की है? इसका आंसर होगा 11-12 अप्रैल। ओके, इसी साल ये होगा और ये उद्योग और शैक्षणिक संस्थान की साझेदारी से सरकार द्वारा किया जाने वाला भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन होगा। मतलब वैश्विक सम्मेलन एक तरह से कह लीजिए, दुनिया भर के जो साइंटिस्ट हैं वो भी इसमें शिरकत करेंगे इंडिया के साथ साथ। अगला क्वेश्चन, बिहार सरकार ने वित्तीय वर्ष 2020-21 का बजट विधानसभा में पेश किया, तो कितनी रकम का है ये बजट? आंसर होगा इसका दो लाख ग्यारह हजार सात सौ इकसठ करोड़ रुपए का। ठीक है, किसने पेश किया? तो डिप्टी चीफ मिनिस्टर और वहाँ के वित्त मंत्री हैं सुशील कुमार मोदी, तो उन्होंने 25 फरवरी 2020 को ये बजट पेश किया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, लोसार उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? इसका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। देखिए 24 फरवरी 2020 को हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में ये लोसार उत्सव मनाया गया। और क्यों मनाया जाता है? देखिए स्थानीय तिब्बती कैलेंडर का ये पहला दिन होता है, यानी ये तिब्बती नव वर्ष भी कहा जाता है इसको, इसलिए ये त्यौहार मनाया जाता है। ओके, तो ये रहा इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। आपको बता दूं कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने यानी आरआरबी ने, रेलवे ने ठीक एक साल पहले एनटीपीसी के पदों के लिए आवेदन का नोटिफिकेशन जारी किया था।
और सवा करोड़ से ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भरे, लेकिन इस एग्ज़ामिनेशन का कुछ अता पता अभी तक नहीं है। इस परीक्षा का जो आयोजन है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अनुसार पिछले साल ही जून से सितंबर के बीच यानी 2019 में ही हो जाना था, लेकिन अब तक बताइए छः महीने से ज़्यादा बीत चुका है और सरकार को पास टाइम नहीं है एग्जामिनेशन लेने का, रेलवे के पास टाइम नहीं है एग्जामिनेशन लेने का। तमाम लोग कितनी पढ़ाई कर रहे हैं, लगातार रिवाइज कर रहे हैं, लेकिन सरकार है कि स्टूडेंट की बात समझ ही नहीं रही है। मुझे लगता है इस पर दबाव डालने की ज़रूरत है। सोशल मीडिया के थ्रू आपको आवाज़ सरकार तक पहुंचानी होगी, क्योंकि यहाँ से आवाज़ नहीं जा रही है तभी जो है एग्जामिनेशन के बारे में सरकार नहीं सोच रही है। सवा करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट हैं फॉर्म जिन्होंने भरा है और फिर भी कोई उसकी चिंता नहीं है। कमाल की बात है। खैर दोस्तों, कैसा लगा Current Affairs ज़रूर बताना। और 2020 का Current Affairs अवेलेबल है PDF जनवरी फरवरी का, आप ले सकते हो, देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। और 2019 का जो बुक है वो अवेलेबल है, आ, कमाल का बुक है, बहुत सारे लोगों ने लिया है, आप भी ले सकते हो। PDF भी है उसका, हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में। और दोस्तों 29 February 2020 का अभी जो आप Current Affairs देख रहे हो उसका PDF मेरे बगल में अवेलेबल हो गया है। अभी आप क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए, वरना लिंक गायब हो जाएगा। वैसे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दे दिया है। और हाँ, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। कल मॉर्निंग को मिलेंगे।